हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए दोस्तों, जैसा कि आपको पता है HTET exam आपका तीन और चार दिसंबर को होगा और तीन और चार दिसंबर वाला पेपर लेकर आए हैं। सौ परसेंट यही प्रश्न छपेगा, जल्दी देखिए पूरा वीडियो। जी हाँ, बिल्कुल पेपर जैसा प्रश्न है। ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा। और तीन और चार दिसंबर को सौ परसेंट यही प्रश्न आएगा, इसलिए वीडियो लास्ट तक पूरा देखना, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। HTET exam की अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं आखिरी दिनों में तो, तो चलिए वीडियो स्टार्ट किया जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन पेपर आपके स्क्रीन पे आ गया है। आज अपने हरियाणा जीके करने वाले हैं। रोजाना आपको वीडियो मिलता है अलग-अलग टॉपिक पे HTET exam के लिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध तराइन के युद्ध वाला स्थान तराइन हरियाणा के किस जिले में आता है? बात करें दोस्तों, प्रसिद्ध तराइन के युद्ध वाला स्थान, ये आपका जो स्थान है ना वो हरियाणा के करनाल जिले में आता है। तो करनाल आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। तराइन के दो प्रथम युद्ध हुए थे ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि हैंडलूम का शहर के नाम से किसे जाना जाता है। हूबहू यही प्रश्न छपेगा, तो पूरा वीडियो जरूर देखना। हैंडलूम का जो शहर है ये आपका पानीपत को जो है वो जाना जाता है। हैंडलूम के शहर के नाम से पानीपत जाना जाता है, तो पानीपत आपका राइट आंसर होगा। बुनकरों का शहर भी इसे बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हरियाणा के किस जिले में प्रदेश की पहली एनसीसी एकेडमी खोली गई? हरियाणा के किस जिले में प्रदेश की पहली एनसीसी एकेडमी खोली गई ये पूछा है, तो ये खोली गई करनाल में। करनाल जो भी आंसर दे रहे हैं उनका आंसर करेक्ट होगा। साथ साथ में आप भी आंसर करते रहिए कमेंट बॉक्स में। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध गौकर्ण तालाब हरियाणा के किस जिले में पड़ता है? देखिए, प्रसिद्ध गौकर्ण का जो तालाब है ये हरियाणा में रोहतक जिले में आता है, तो रोहतक आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन करते हैं फटाफट से। क्वेश्चन में पूछा गया है, हरियाणा का प्रमुख ऐतिहासिक भवन दरगाह कलंदर साहिब ये किस जिले में पड़ता है? हरियाणा का प्रमुख ऐतिहासिक भवन दरगाह कलंदर साहिब की बात करें तो ये पानीपत में स्थित है। पानीपत आपका राइट आंसर होगा। वीडियो को जिसने भी अभी तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। हरियाणा गवर्नमेंट एग्जाम की, किसी भी एग्जाम की हरियाणा गवर्नमेंट के तैयारी करना चाहते हैं तो आज ही इस चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। हरियाणा गवर्नमेंट, सभी गवर्नमेंट एग्जाम की यहाँ पे आपको तैयारी करवाई जाती है बिल्कुल फ्री में। अगला क्वेश्चन, मोतीलाल नेहरू खेल विश्वविद्यालय कहाँ पे पड़ता है? देखिए, मोतीलाल नेहरू खेल विश्वविद्यालय की बात करें तो ये देखने को मिलेगा आपको राई। अब राई कहाँ पे है? राई आपका पड़ता है सोनीपत में। तो कभी ऑप्शन में सोनीपत दिया होता है, कभी ऑप्शन में सीधा राई दिया होता है। तो जिनका भी आंसर राई आ रहा है उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में टोपियों वाला गुरुद्वारा स्थित है? देखिए जो आपका टोपियों वाला गुरुद्वारा है ना, ये आपको देखने को मिलेगा कैथल में। तो कैथल जिन्होंने भी आंसर किया है ना, उनका आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन is, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग रोहतक से गुजरता है? देखिए जो राष्ट्रीय राजमार्ग आपका रोहतक से गुजरेगा वो एक तो गुजरेगा नेशनल हाईवे 10, नेशनल हाईवे 71 और नेशनल हाईवे इकहत्तर ए। तो ये जो तीनों ही नेशनल हाईवेज है ना, ये आपके रोहतक जिले से गुजरते हैं। तो correct answer will be the option D, उपरोक्त सभी is the correct answer. अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा के किस जिले को सिटी ऑफ पार्क्स के नाम से जाना जाता है? सिटी ऑफ पार्क्स के नाम से कुरुक्षेत्र जाना जाता है। तो जिन्होंने भी आंसर किया है कुरुक्षेत्र, उनका आंसर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि यमुनानगर की जो टिम्बर मार्केट है वो पहले किस नाम किस के लिए प्रसिद्ध थी? देखिए जो टिम्बर मार्केट है ना यमुनानगर की, ये आपका पहले इसको बोला करते थे अब्दुल्लापुर मंडी। तो अब्दुल्लापुर मंडी इसका पुराना नाम था, अब इसको बोलते हैं टिम्बर मार्केट। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरियाणा में जो सरस्वती नदी व सोम नदी का जो संगम स्थल है वो किसे कहते हैं? देखिए सरस्वती नदी व सोम नदी का जो संगम स्थल है ना, ये आदि बद्री को कहा जाता है। तो जिन्होंने भी आंसर आदि बद्री किया है उनका आंसर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पुराणों के अनुसार कैथल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? पुराणों के अनुसार कैथल जो जिला है इसकी स्थापना सम्राट युधिष्ठिर के द्वारा की गई थी। तो सम्राट युधिष्ठिर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पंचकुला किस राष्ट्रीय राजमार्ग पे स्थित है? पंचकुला की बात करें तो ये हमें देखने को मिलता है नेशनल हाईवे, अंबाला कालका नेशनल हाईवे पे ये स्थित है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन में पूछा है कि हरियाणा के किस जिले का प्राचीन नाम इकदार था? देखिए आपको उस जिले का नाम बताना है जिसका प्राचीन नाम था इकदार। इकदार था फतेहाबाद जिले का प्राचीन नाम, तो फतेहाबाद आपका करेक्ट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन, हरियाणा की किस जगह को उत्तरी भारत का खजुराहो के नाम से जाना जाता है? उत्तर भारत का खजुराहो के नाम से जो जाना जाता है वो भीमा देवी मंदिर को जाना जाता है। तो भीमा देवी मंदिर राइट आंसर होगा। आपसे पूछे कि भीमा देवी मंदिर कहाँ पे पड़ता है, तो ये आपका पंचकुला में स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा के किस शहर में साइमन कमीशन का विरोध किया गया था? देखिए हरियाणा का जो शहर है जहां पे साइमन कमीशन का विरोध हुआ था वो हुआ था अंबाला में। तो अंबाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, हरियाणा के किस जिले में उत्तरी भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय स्थित है? हरियाणा का जो सोनीपत जिला है, सोनीपत जिले में उत्तरी भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हरियाणा के किस व्यक्ति को भारत केसरी के नाम से जाना जाता है? भारत केसरी के नाम से हरियाणा के पहलवान मास्टर चंदगी राम को जाना जाता है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा देश में किस चीज़ के उत्पादन में सर्वश्रेष्ठ है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें करेक्ट हो जाएगा आपका कार के उत्पादन में। मारुति सुजुकी आपको पता होगा गुरुग्राम में स्थित है, और अगर यहाँ पे ऑप्शन में कार ना हो तो ट्रैक्टर आपको करेक्ट आंसर करना है, ठीक है। तो कार यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में रामगढ़ का किला स्थित है? रामगढ़ का जो किला है ये पड़ता है पंचकुला में, तो पंचकुला आपका करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, हरियाणा में चनेटी का स्तूप ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो देखिए जो चनेटी का स्तूप है ये आपको देखने को मिलता है यमुनानगर में, तो यमुनानगर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के किस व्यक्ति को भारत केसरी, ये वाला हो चुका है, चंदगी राम इसका आंसर था। अगला क्वेश्चन देखिए, देश की प्रथम अति आधुनिक आंगनवाड़ी ये किस जिले में स्थापित की गई थी? प्रथम अति आधुनिक आंगनवाड़ी सोनीपत में स्थापित की गई थी, हसनपुर में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन, हरियाणा के गांधी के उपनाम से मशहूर मूलचंद जैन हरियाणा के किस जिले से संबंध रखते हैं? सॉरी, यहाँ पे आपको जिला भी दे सकता है, अगर जिला होगा तो आंसर हो जाएगा सोनीपत, पर कभी-कभी क्या होता है सोनीपत ऑप्शन में नहीं होता है, ऑप्शन में गोहाना होता है, तो गोहाना पड़ता है सोनीपत में, तो ऑप्शन में गोहाना भी हो सकता है, सोनीपत भी हो सकता है। अगला क्वेश्चन, पानीपत अलग जिला बनने से पहले किस जिले के अंतर्गत आता था? तो ये आता था करनाल के अंतर्गत, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ये था आज का लास्ट क्वेश्चन। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, और इस चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ऐसी और वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।